ओके नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, मैं हूँ CA SANKALP KANSTIYA। सो गाइस, अब आई थिंक अगर आप ओनली ग्रुप टू दे रहे हैं देन इन दैट केस आप खाली एससीएमपी ही पे फोकस कर रहे होंगे। I am very very sure about that because अब अपने पास बचे हैं तीन दिन और यही तीन दिन की रिवीजन स्ट्रेटेजी मैं डिस्कस करने आया हूँ। Easy SCMP paper is what I feel guaranteed. Last attempt है ये ऑलमोस्ट, uh, ये वाले सिलेबस का, वैसे भी एससीएमपी का, तो मुझे नहीं लग रहा है इसमें कोई ज्यादा एक्सपेरिमेंट होने वाला है। इजी पेपर आएगा, बट कई बार क्या है ना, अपना प्रिपरेशन उतना भी नहीं हुआ होता है कि अपन इजी पेपर को क्रैक कर पाए। सो, अभी अपने पास तीन दिन है, ठीक है। When I say easy paper it will be wholly from the module. So एक एक अपने को डर रहता है कि सर प्रैक्टिकल क्वेश्चन कुछ बाहर का आ गया तो कैसे अटेम्प्ट कर पाएँगे। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये बार के जो प्रैक्टिकल क्वेश्चंस है वो भी वही आपके इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल ले लो, आरटीपी एमटीपी पास पेपर से ही आने चाहिए। थ्योरी तो एज सच कोई बहुत बाहर का पूछेंगे नहीं, वो तो मॉड्यूल का ही अपने को बराबर से करके जाना है। बट एक इजी पेपर को क्रैक करना भी एक टास्क है एससीएमपी में, क्योंकि इतना सारा कुछ है याद रखने के लिए अपने को, specially the keywords, the main words. So paper easy आएगा, बट अगर पेपर इजी भी आया तो क्या मैं अपने आप को उतना प्रिपेयर्ड रख रहा हूँ that I will easily cross that sixty mark का जो बैरियर है, एग्जेम्पशन जो मुझे क्रॉस करना है। प्लस मुझे ऐसा लगता है अगेन कि ग्रुप टू इस बार, अ, आप अगर ओनली ग्रुप टू दे रहे हो देन इन दैट केस एक फ्लो है। लास्ट टाइम भी रिजल्ट डिसेंट था ग्रुप टू का, इलेक्टिव्स भी अटेम्प्ट करके पब्लिक ने क्लियर किया हुआ है, तो I think go with the flow, just do it properly. बहुत सारे लोगों का इलेक्टिव एग्जेम्प्ट है तो उनको डीटीआईडीटी के लिए एक्स्ट्रा टाइम मिल जाएगा। आप ओनली एससीएमपी वाले हो तो अभी तीन चार दिन एक्स्ट्रा दे ही रहे हो पूरा का पूरा फोकस करके इस सब्जेक्ट पे। सो, बस अब माइंडसेट पॉजिटिव रखना है, स्ट्रेटेजी फॉलो करना है जो अभी मैं आप लोगों को दे रहा हूँ, and I think we should look good as far as this exams are concern. So paper easy आने वाला है, मैं आपको बता रहा हूँ, बट आप you should be prepared enough to manage that easy paper also. So उसके लिए अपने को क्या करना है, देखो वेटेज मैंने ये पीडीएफ में आप लोग के साथ, अ, TELEGRAM लिंक के ऊपर डेफिनेटली शेयर कर ही दूँगा, so you can download the files from there. मैंने कंपाइलेशन करके गूगल ड्राइव लिंक दिया हुआ है, मैं वापस से वो भी शेयर कर दूँगा, उसके ऊपर सारे नोट्स का कंपाइलेशन है, ठीक है। प्लस ये सब चीजें जो है वो तो तुम लोग के पास है ही क्लिकेबल, ठीक है। तो ये खाली आपको जो चैप्टर का रिवीजन करना है क्लिक करो, ऐश करो, लेक्चर देखो, काम खत्म। सो, अगर आप, मैं आपको अभी एक बात बता रहा हूँ अंदर का, खाली ये रिवीजन सीरीज भी मेरा देखे गए ना थियरी और प्रैक्टिकल का, that's it. So when I say paper will be easy, this is what I mean to be.
ठीक है, क्या मैं बोलना चाह रहा हूं इजी पेपर में कि भाई यही टिपिकल जो मैंने प्रैक्टिकल रिवीजन सीरीज में करवाए हैं, ये वाले क्वेश्चंस आएंगे, थ्योरी इसी में से आएगा, इतना एटलीस्ट दो बार करके चले जाओ, काम हो जाएगा आपका। सर मैराथन का क्या स्टेटस है? मैराथन लेने वाले हैं तो यस, सो उसका भी डिस्कशन करते हैं दो मिनट में। तुम लोग से भी मैं थोड़ा आइडिया लूंगा, uh, in terms of your comments and thought process, तो वो भी मैं डिस्कस करूंगा आगे। सो प्लीज ये बराबर से कर लेना फाइल को, ठीक है। मैं एक लिस्ट भी दे दूंगा तुम लोग को, clickable list, so I think that will really be helpful. Most important module questions, exam के दिन पे सर कितना सारा पोर्शन है, कैसे कवर होगा? ऐसे कवर होगा। सो पेपर इजी है। When we say paper easy है मतलब पेपर इंस्टीट्यूट के बुक में से ही है। इंस्टीट्यूट के बुक में से कौन से क्वेश्चंस आने के चांसेस है, ये रहा आपके सामने वो लिस्ट। आईसीएआई मॉड्यूल, आप ऑप्टिमाइज रिफर कर रहे हो ऑप्टिमाइज का लिस्ट, आईसीएआई मॉड्यूल रिफर कर रहे हो आईसीएआई मॉड्यूल का लिस्ट, करके जाओ इसको, काम हो जाएगा आपका। यस, बता रहा हूं मैं। तो प्रैक्टिकल का वो रिवीजन सीरीज वो तो सुनना ही है, साथ में बुक पेन लेके बैठना, थोड़ा राइटिंग प्रैक्टिस रहेगा। थियोरी तो मस्त एग्जॉस्टिवली डिटेल में करवाया हुआ है आप लोग ने, आई एम श्योर दो तीन बार कर गया होगा। लिख लो, थोड़ा राइटिंग प्रैक्टिस रख लो साथ साथ में, एटलीस्ट कीवर्ड्स का और थोड़ा एक हाथ चलते रहना चाहिए। फिर बाद में ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का लिस्ट आ गया अपने पास, राइट? ओके, अब in terms of points to remember, जब आप कोई भी केस स्टडी लिख रहे हो, very important point here is this. See, paper कितना भी इजी हो, वो केस स्टडी है ना, पूरा गेम बदल देता है, है कि नहीं? मानते हो ना? यस सर। मतलब आता हुआ भी केस स्टडी उसको थियोरी फॉर्म में प्रॉपरली लिखना is a difficult task. I totally totally understand that. And इसके लिए मैंने आप लोगों को बोला है कि कुछ चीजें आप लोगों को यहाँ पे ध्यान में रखनी है जब आप केस स्टडी कर रहे हो तो। In general points to remember, write at least one SCMP full test before main exams. ये मैं पहले बहुत बार बोल चुका हूं। सर अभी तीन ही दिन है, अभी भी लिखना चाहिए क्या? 101% यस। पांच मार्क गारंटीड बढ़ जाएगा आपका वो सब्जेक्ट में जिसमें आप फुल पेपर लिख कर आते हो। सो एससीएमपी अभी तीन दिन है, लिख लो एक पेपर। डीटीआईडीटी के लिए अगर आपको एक्स्ट्रा छुट्टी है, इलेक्टिव में एग्जेम्पशन है तो लिख लेना please, trust me it will be very helpful. Her question का समरी बनाना ही एग्जाम में कंपल्सरीली फेयर में समरी बना के आओ बिंदास, कोई टेंशन नहीं है, मार्क्स मिलेगा पूरा का पूरा। अ, तो समरी से क्या एक स्टार्ट मिल जाएगा and that will really be helpful to you. Answer the question in step by step manner with proper working notes. जितना अच्छा वर्किंग नोट होगा उतना आप आंसर के करीब पहुंच पाओगे। Understand the requirement of the question. Reverse strategy use कर लो कभी कभार। सो रिवर्स स्ट्रेटेजी में क्या होता है, आप पहले रिक्वायरमेंट पढ़ लेते हो और फिर क्वेश्चन आपको फिर कनेक्ट होना चालू हो जाता है। Develop a writing habit, stop auditing, start writing. भले ही अभी मुझे पता है लास्ट दो तीन दिन है, फिर भी थोड़ा बहुत लिखते रहो यार, that is really very helpful guys. Refer magic book for point wise theory and case study, we know that.
केस स्टडीज जो सबसे इंपॉर्टेंट है उसको कैसे आंसर करना है। फर्स्ट ऑलवेज ये है ना, प्लीज दिमाग में छपवा दो, this is the format that you have to use. First write the issue, then small connection of issue with the solution, फिर कॉन्सेप्ट को भर भर के लिख दो, connect the concept with the issue and एक कंक्लूजन दिए बिना मत जाना। एक सच्चा असली चार्टर्ड अकाउंटेंट वही है जो अपने क्लाइंट को end of the day conclusion दे दे कि भाई देखो मेरे हिसाब से ये होना चाहिए, ये करते हो तो ये एडवांटेजेस है, ये डिसएडवांटेजेस है। बिल्डिंग ब्लॉक मॉडल अप्लाई करना चाहिए, बिल्डिंग ब्लॉक मॉडल करते हो अप्लाई, एडवांटेजेस डिसएडवांटेज जो भी है सब उसको बता दो। बिल्डिंग ब्लॉक मॉडल के बारे में बता दो। तो, तो थर्ड पॉइंट बोला explain the concept to be applied in detail, आपके केस के साथ कैसे कनेक्ट होगा वो बता दो, एडवांटेज डिसएडवांटेजेस, आपका recommendation. This is how a case study is to be for, uh, presented and you will get the marks that you want. बाकी ये सब क्लिकेबल, uh, स्कैनेबल तुम लोग के पास है ही, सो ये देख लेना भाई। आरटीपी में 21 के कुछ छह नए क्वेश्चन थे, आरटीपी में 22 के, सुपर 50 मैंने यहाँ पे डाल दिया है तुम लोग के लिए। तो सब है यार यहाँ पे, खाली आप पढ़ाई करने का जज्बा रखिए आने वाले 3 दिन, बाकी सब मैनेज हो जाएगा, ठीक है। चलो now and, and need that positivity from each one of you, ठीक है। Yes, show, show your positivity. Yes, like it if, if you are positive this time for this subject. चार फेज में मैं डिवाइड कर रहा हूं इसको। फर्स्ट फेज में आपको कंप्लीट करना है lean system, performance measurement, standard costing. So say for example आज अपन अपना स्टडीज को स्टार्ट कर रहे हैं, तो just a moment. So day 1 का टारगेट कुछ होना चाहिए ऐसा जहां पे आप lean system, performance measurement, standard costing approximately 12 hours पढ़ने वाले हो, 4 4 4 आवर्स पे डिवाइड कर दो। फिर फेज 2 नेक्स्ट डे पे जाएगा, फिर फेज 3 और लास्ट जो अपना एग्जाम का दिन है उस दिन जो थोड़ा बहुत टाइम रहेगा, तो से फॉर एग्जांपल आज सिक्स्थ है तो सिक्स सेवेंथ एथ, तो 6 तारीख को आपको ये पूरा कंप्लीट करना है, 7 तारीख को फेज 2, 8 तारीख को फेज 3 एंड 9 जिस दिन एग्जाम है उस दिन मॉर्निंग ये दोनों चिल्लर पिल्लर चैप्टर आप आराम से कर सकते हो, ठीक है। अप्रोक्सीमेटली 3 टू 4 आवर्स पर टॉपिक लगने वाला है, ऑलमोस्ट, uh, इक्वल टाइम ही जाएगा। हो सकता है किसी का कुछ पॉजिटिव और किसी का कुछ नेगेटिव हो तो उसको उतना ऊपर नीचे कर सकता है वो, but other than that this is how your phasing should be. Plus मुझे लगता है कि the moment you will complete phase 1 and phase 2, आप समझ लो आपने 40 प्लस का तैयारी आपका हो गया, हो गया गारंटीड। फेज 1 फेज 2 आपने इधर जो लिखा है मैंने वो कर लिया ना, आपका 40 प्लस तो आ गया। अब कहानी बढ़ेगी एग्जेम्पशन के लिए, that will give you through phase through, और उससे भी ज्यादा जाना है, sky is the limit, last attempt है, दिखा देते हैं इंस्टीट्यूट को बॉस इसमें मैक्सिमम स्कोर कर सकते हैं, that will be through phase 4। So this is how your last days revisions for 3 days strategy should be. Sequence क्या होना चाहिए, सीक्वेंस मैंने आप लोगों को दे दिया है, प्लीज इस सीक्वेंस को फॉलो करो।
इसमें मैंने थ्योरी प्रैक्टिकल दोनों को मस्त पैकी बैलेंस आउट किया है, सो उससे भी आपको काफी फायदा होगा। मुझे ऐसा लगता है कि ये बार कौन से कौन से topics इंपॉर्टेंट होंगे वो मैंने ये पीडीएफ में मार्क कर लिया है। You can download it from the Telegram channel. Exam तक TELEGRAM पे और जो भी चीजें वो मैं शेयर करते रहूँगा, so that we are connected. अब आती है बात मैराथन की। तो सर कब ले रहे हैं marathon? So 7 November around 7 PM, ठीक है, 7 तारीख 7 बजे मैं मिलूँगा आप लोगों को। एंड उसमें आप लोगों के क्या एक्सपेक्टेशंस है गाइस वो तुम लोग को बताना है, ठीक है। मैं मेरे हिसाब से कुछ थॉट प्रोसेस रख के करने ही वाला हूँ, बट आपको बताना है सर ये वाले topics कोई स्पेसिफिक है आपके दिमाग में, सर ये वाले चैप्टर्स प्लीज करवाना ही करवाना, तो वो topics बता दो, सो एटलीस्ट मुझे पता चले कि यार पब्लिक डिमांड कौन से topics का है, मैं भी मेरी तैयारी उस हिसाब से रखूँगा। And I will also focus on those topics on priority, ठीक है। चलो, सो यस, ये डाउनलोड करके प्लीज कोई भी चैप्टर आप स्टार्ट कर रहे हो ना, तो उसमें से जो मैंने यहाँ पे इंपॉर्टेंट मार्क करा है वो तो करना ही है। जैसे टीपीएम 8 पिलर्स आ सकता है, कैनबैन कार्ड का एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, रिवर्स ओई का एक क्वेश्चन है, फाइव एस काफी टाइम से लग रहा है आएगा, रोका एक अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चन के फॉर्म में आ सकता है। वैसे ही cost management technique, decision making, सबके लिए, सब चैप्टर्स के लिए मैंने यहाँ पे इंपॉर्टेंट मार्क करवा दिया है। तो ये तो आपको बाय डिफॉल्ट करना ही है। तो से फॉर एग्जांपल मैंने आपको जैसे यहाँ पे बोला था भाई, अ, तीन तीन घंटा देना है हर एक चैप्टर को एवरी डे बेसिस पे आपको, तो से लीन सिस्टम आप कर रहे हो, अब लीन सिस्टम में आपका 2 घंटा हो गया, आपको लग रहा है यार पूरा पोर्शन कंप्लीट नहीं हो पाएगा लीन सिस्टम का, ठीक है, एटलीस्ट लीन सिस्टम में जो मैंने यहाँ पे मार्क करवाया है उतना तो कर ही लेना, इतना तो पहले प्रायोरिटी पे करना ही है, फिर बाकी चीजें करना, फिर कुछ छूट गया तो वो थोड़ा ठीक है, लास्ट में रिवीजन लेक्चर से उतना पार्ट देख लेना and you will be through. तो strategically we are at a comfortable position. अब पढ़ना पड़ेगा, एग्जीक्यूशन तो आपको ही करना पड़ेगा, वो 12 घंटे तो देने ही पड़ेंगे, बाकी सब चीज साइड पे your efforts have to be there if you want to really clear the exam. बाकी आपको मेरी तरफ से और कुछ हेल्प चाहिए, जैसा मैंने बोला कमेंट पे बताओ, या, अ, स्पेसिफिक एक्सपेक्टेशन है कुछ मैराथन का, let me know, will definitely help you. So easy paper आने वाला है, आप अपना तैयारी वैसे रखना कि भाई वो इजी को खुद डिफिकल्ट ना बना दो, इजी को इजी रखो और उसको अकम्प्लिश करके आओ। इजी पेपर को भी लिख के आना पड़ेगा, उसका कोई वो नहीं होने वाला है शॉर्टकट, वो तो मेहनत लगने ही वाली है, ठीक है। और पेपर्स बहुत इजी आए हुए हैं इंस्टीट्यूट में, बहुत एक दो अटेम्प्ट आए हुए हैं जहाँ पे इंस्टीट्यूट ने पेपर से 8 में से 6 पेपर इजी निकाले हैं, बट इसका मतलब ये नहीं हुआ है कि वो 6 पेपर में सबको एग्जेम्पशन आया है। मार्क्स तो फिर भी पब्लिक का जाता है, पब्लिक फिर भी 40 के लिए तरसता है, पब्लिक को फिर भी 40 में आने में भी प्रॉब्लम हुआ है, even in easy of the papers. You may say sir checking difficult होता है, not necessarily, कई बार अपना प्रिपरेशन भी उस हिसाब से नहीं होता है कि इजी पेपर को भी अपन उस स्मूथनेस से मैनेज कर पाए। टाइम है अभी 3 दिन का, कर लो, Make or break attempt है, let's give it our best shot. Time for me to say hasta la vista, waiting for your comments. Take care, keep smiling. Thank you so much.